हेलो दोस्तो नमस्कार इंपी राइजर किरो सुए में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों यह दि आपको रोटी सब्जी बनाने का और खाने का अमन ना करें और हम भुखे भी नहीं रह सकते हैं और हमें चटपटा भी खाने का मन हो तो ऐसे में हम क्या दान जी हां आज हम गेहूं की आटे से बनाएंगे चटपटा क्रिस्पी और क्रंची नास्ता जो मिंटों में वन कर त्यार हो जाएगा और टेस्ट में तो समोसा पकोड़े को भी पीछे छोड़ देगा यह इतना टेस्टी और क्रंची लगता है कि इसे आप बार बार बना चाहेंगे तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इसके लिए यहां पर मैंने एक छोटी कटोरी से एक कटोरी पोहा ले रखा है यानि कि हमारे यहां इसे चूड़ा भी बोलते हैं इसे ले लिया है अब इसे क्या करेंगे कि बड़े बरतन में ट्रांसफर कर देंगे और आगे के प्रोसेस के लिए क्या करते हैं यहां पर एक बड़ा बरतन लेंगे और एक कटोरी गेहूं का आटा लेंगे और उसमें एक कटोरी बारी कटा हुआ प्याज लेंगे दो से तीन हरी मिर्च स्वाद के अनुसार और अधरक इसे भी मैंने बारीग बारीग चौप कर दिया है और टमाटर धन्या पता इन सभी को बारीग बारीग काट लेंगे टमाटर के मने बीच को हटा दिया है अब इन में थोड़ा से मसाला डालेंगे मसाला भी में ज्यादा प्रियोग नहीं करेंगे यहां पर एक चमश जीरा लिया है वैंने और लाल मिर्च पाउडर आप चाहें तो कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं या फिर नहीं भी ले सकते हैं और थोड़ी सी हिंग इसे स्वाद अच्छा भी आएगा और यह बनेगा आप स्वाद के अनुसार नमक आपके जितना क्वांटिटी हो उसके अकॉर्डिंग आप नमक डालें कि यहांपर मैंने डेड़ चमश नमक डाला है छोटा चमश हमेरा अब इसको और चट पटा बनाने के लिए यहांपर नीम्बू डालेंगे हाफ नीम्बू के रस मैंने इसमें डाल दिया है आपके आपके पास मेरी नहों तो इसमें दही भी डाल सकते हैं या सीरगा अर्भ गाढ़ा सा दो तयार कर लेंगे यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें देखिस तरह से मैंने यह दो बना लिया है थोड़ा सा गाढ़ा है और इसको क्या करेंगे एक तरफ करें आपको तो आप क्या करें कि उसमें फोड़ा सा पानी डौर कर इसे अच्छे से मसल दें। हाथों की सहाता से यहां पर मसलना बहुत अधिक इसको बारिक नहीं करना है बस जितना ही आराम से मसला जाए उतना ही मसली एक दो चमच पानी डालिए और इसे आप अच्छे सिस्तर से मसल दीजिए अब इस जो पूहा का पौडर है इसे भी इसमें हम डाल देंगे इससे क्या होगा कि हमारा जो नास्ता है वो काफी क्रंची क्रिस्पी तयार होगा कर देंगे अच्छे से यदि आपको गोल गाढ़ा लगे तो आप क्या करें कि उसमें थोड़ा स्वार पानी डालकर उसे हलका सा इसे जो बैटर है वो पतला कर लें इस तरह से बना लिया है मैंने बहुत अधिक पतला नहीं बनाएंगे अब यह क्या करेंगे कि एक पैन लूंगी और यहां पर एक चमस तेल डालेंगे आप चाहें तो तवा भी ले लिजिए और तेल भी कम कर सकते हैं अब तेल को मिला लेंगे चारो तरफ से फैला लेंगे आँच जो है वो मीडियम ही र क्यार कर सकते हैं पर मैंने मेडियम साइज का बनाया है ना अधिक बहुत पतला है और नहीं अधिक जो मोटा है देखे इस तरह से जब यह यलो गोल्डेन हो जाए तब इससे क्या करेंगे कि पलड़ देंगे यह बहुत कम तेल में भी बन जाता है और आप चाहेंगे तो इ आप जो है वह इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं अब इसी पैन में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और इसे हल्का सर डीप फ्राइ कर देंगे यह आपके टेस्ट या आपकी इक्षा के अनुसार है आप चाहें जैसे भी बना सकते हैं मैंने यहाँ पर दोनों तरीके से बता कर सकते हैं देखिए इसे भी गोल्डन फाइफ होने तक या करेंगे कि अच्छे से इसे उलट को लटकर इसे सेंगे इस तरीके से काफी टेस्टी बनेगा आप लोग इसे जरूर ट्राइ किजिएगा एक बार फिर से यदि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें देखिए हमारा यह जो है यह भी तयार हो गया कितना अच्छा इसका कलर आया है और यह काफी क्रिस्पी बना है आप यदि पोहा नहीं डालना चाहा रहे हैं तो आप इसमें क्या किजिए कि सूजी भी डाल सकते हैं यदि सूजी ना हो तो आप इसमें चावल का आँटा भी डाल सकते हैं इसमें कुछ भी डाल कर इसको क्रिस्पी बनाया और आपके पास बेशन सूजी ना हो तो आप इस नास्ते को आराम से बनाकर सर्व कर सकती है और वह काफी खुज भी होगे और पहचान भी नहीं पाएंगे कि आंटे का बना हुआ है इतना क्रिस्पी और इतना टेस्टी लगता है काफी चटपटा लगता है देखें तोड़त कर लिजिए और डिफ्राइ करके उन्हें भी दीजिए वह भी खुश आप भी खुश बहुत इजी वे में कम समान में बनकर रेडी भी हो जाता है और तारिफ के पूल भी बन जाएंगे तो आप सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद